यदि आप OnePlus Nord smartphone के यूजर्स हैं तो कैसे आपने OnePlus Nord smartphone पर TWRP को श्टॉल करें? बहुत तकलीफ होती है जब आप योग्य हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचानें हेलो दुस्तुरों मुश्कार आज आपका मेरी एक और अज वीडियो में स्वागत है आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ, अगर आप OnePlus Nord smartphone के यूजर्स हैं तो कैसे आप अपने डिवाइस पर TWRP को श्टॉल कर सकते हैं? TWRP को श्टॉल करने से पहले आपको अपने डिवाइस का बूल लोडर अलॉक करना होगा बूल लोडर अलॉक कैसे करते हैं? उसके बारे में मैंने पहले ही वीडियो बनाई होई है उपर आपको आई बटर में लिंक बिल जाएगी, साथ में वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक बिल जाएगी वहाँ से वो वीडियो चेक आउट कर लेएगी, उसी में मैंने आपको बताया है कि कैसे आप अपने डिवाइस का बैक अप ले सकते हैं पूरा टिटोरियल आप उस वीडियो को देख करके कर सकते हैं आपका सारा डेटा सेव रहेगा, कोई भी आपका डेटा एरेज नहीं होगा अगर आप वो वीडियो देख करके बूर लोडर को अलॉक कर लेते हैं उसी के बाद आप यहाँ पर अपने डिवाइस पर TWRP इस्टॉल करने के लिए इस स्टेप को फॉलो कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने बाला हूँ कैसे आप अपने डिवाइस पर TWRP इस्टॉल कर सकते हैं अगली वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कैसे आप TWRP इस्टॉल करने के बाद उसे रूट कर सकते हैं तो TWRP को install करने के लिए simply आपको यहाँ पर backup लेनी की आशकता नहीं है, क्योंकि आपने bootloader जब unlock किया वहीं पर आपको backup लेनी की आशकता होती है, TWRP install करते सामें कोई भी backup required नहीं है, आपको यहाँ पर कोई भी data erase होने वाला नहीं है, आपको सबसे पहले वीडियो की description में से लिंक से तीरो फाइल्स डालोड कर लेनी है, अब आपको एक एक करके इन फाइल्स का यूज करना है, सबसे पहले platform tools को आपको extract करा लेना है, कुछ इस तरीके से यह आपकी extract होकर के आजाएगी यहाँ पर, अब आपको जो adv and fastboot की फाइल है उस पर double tap करना है, इसको yes करते हुए आपको English language को select करते हुए install कराने के लिए ok करना है, next करना है, उसके बाद finish कर देना है, अब आपको यहाँ पर जो twrp की फाइल है आपको इसको platform tools के अंदर डाल देना है, कुछ इस तरीके से, आप जब इसके अंदर डाल देंगे, इसको आप open करेंगे, तो यह files आपको यहाँ देखने को में लेगी, इसके अंदर आपको और डाल देना है, जब यह file आपकी यहाँ पर show हो जाएगी, अब आपका यहाँ पर PC पर जो काम था, वो complete हो चुका है, अब आपको simply mobile phones पर आ जाना है अपने, और यहाँ पर देखना है, सबसे पहले जाना है आपको इसकी settings के अंदर about phone पर tap करते हुए, build number पर आप 4 से 5 बार tap करेंगे, options आपको enable करना है, और इससे पहले आपने bull loader unlock कर लिया होगा, जो कि कुछ इस तरीके का आपको OEM unlocking देखने को मिलेगा, यह आपका December रहता है features, इस पर आप कुछ भी click वगएरा नहीं कर सकते हैं, अब आपको simply OnePlus की USB cable का एक सिरा अपने PC पे लगा देना है, और दूसरा इस mobile phones के साथ में आपको लगा देना है, उसके बाद देखेंगे कि यहाँ पर उपर की तरफ आपको एक notification देखने को मिलेगा जो कि यहाँ से turn off करने के लिए बोलता है, परनतु आपको यहाँ पर enable ही इसको रखना है और कुछ भी नहीं करना है, अब आपको आयाना है अपने PC पर simply ADB की जो यह फाइल दिख रहे हैं आप, इस पर आपको double click कर देना है और आपको ध्यार रखना है कि आपके PC पर कोई बी अन्टी वारेस ना हो, फिर आप चाहें विंडू 7, विंडू 8 याज विंडू 10 का यूज कर रहे हो, इसे आप double tap करके run कर आ देंगे तो यह कुछ इस तरीके से run कर जाएगा, अब आपको यहाँ पर खाली जगे पर आना है, एक बार आपको left की माउस की दबाना है, उस इसको आपको open कर लेना है इसके बाद आपको यहां पर एक command देनी है ADV devices इस पेस रखना है बीच में और इसके बाद आपको enter की दबा देनी है तो आप देखेंगे कि यहां पर यह कुछ इस तरीके का error देखने को मिल जाता है अब आपको यहां पर mobile phones पर अपने बापिस जाना है यहां पर एक देखेंगे आपको pop-up आया हुआ है इसे आप allow कर देंगे allow जैसे ही मैंने इसको कर दिया है अब मैं दोबारा से यहां पर लिखता हूँ ADV devices उसके बाद इंटर करता हूँ तो मेरा device यहां पर आयाता है और यह अटेस्ट लिखा हुआ बता देता है अब यहां पर simply मैं कमांड देता हूँ ADV remote bootloader अपने device को मुझे bootloader में लेके जाना है और उसके बाद इंटर मैं कर देता हूँ तो आप देखेंगे कि मेरा जो mobile है वो कुछ इस तरीके से यहां पर automatic चला जाएगा reboot hooker के fast boot board के अंदर अब यहां पर आप देखेंगे जो की bootloader है वो यहां पर unlock की स्रेडी में लिखा हुआ दिखने को मिल जाता है तो यह आपका unlock होना आवश्यक है जैसा कि मैंने बताया अब यहां पर मैं कमांड देता हूँ TWRP को flash कराने के लिए fast boot space flash recovery और उसके बाद space देना है और यहां से जो file है उसको आपको drag करा देना है simply तो यह files आपकी यहां पर drag होकर के पूरी आ जाएगी जो की इसकी sendy में होगी अब आपको यहां पर enter की को press कर देना है जैसे ही आप enter की press कर देंगे आप देखेंगे simply कुछ इस तरीके से यहां पर जो TWRP है वो install हो चुकी है कुछ इस तरीके से अब आपको यहां पर एक बार और command देनी है fast boot और उसके बाद reboot लिखना है आपको और इसके बाद enter कर देना है अब आपका जो mobile है वो यहां पर reboot होगा कुछ इस तरीके से और अब आप देखेंगे कि आपका जो mobile phone है वो यहां पर on हो चुका है कुछ इस तरीके से अब मैं इस cable को यहां पर निकाल लेता हूँ और अब मैं यहां पर से जाना चाता हूँ recovery पर तो इसके लिए मैं सबसे पहले phone को power off करता हूँ कुछ इस तरीके से यहां पर मेरी जो recovery है वो आई है या फिर नहीं यह चीज़ चेक आउट करने के लिए तो device यहां पर off हो चुका है अब मैं यहां पर power key के साथ में volume minus key को एक साथ hold and press करने वाला हूँ दोनों को एक साथ दवाय रखना है कुछ समय तक उसके बाद एक vibration होगा आपको power key को छोड़ देना है परन्तु volume minus key को अभी भी नहीं छोड़ना है उसके बाद कुछ second के बाद आपको इस key को यहां पर छोड़ देना है और इसके बाद आप देखेंगे कि यहां पर TWRP टीम बिल आच की है तो आप इस तरीके से इसको परवनेंटल इस्टॉल कर सकते हैं यहां पर आपको TWRP इस्टॉल करते समय कोई भी डेटा को बेक अप लेनी के आवसकता नहीं है अगर आप बुल लोडर अलॉक करते हैं उस समय आपको आवस्टा होती है जैसक कि मैंने आपको बताया था वही स्टेब फॉलो करते हुए आप यहां पर आ सकते हैं और इसके द्वारा आप TWRP को इस्टॉल कर सकते हैं मैं आपको अपनी अगली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपने डेवाइस को रूट कर सकते हैं मैं आपको step by step तीनों तरीके बता रहा हूं क्योंकि इस तरीके के तरीके कोई भी यूट्यूवर ने अभी तक नहीं बता हैं मैं चाहता हूं आपको कुछ unique और आपके solution के अनुशार आपको चीजे देखने को मिलें अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसके लिए आप हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूलें साथ में चैरिक को सब्सक्राइब भी जरू कर लें क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो लाने की कुछिस करता रहता हूं थेंक यू जय हिंजा भारत बंदे मातरम